Hello everyone, management mantra के इस वीडियो में आप पढ़ेंगे group cohesiveness. तो नेक्स्ट आप देखते हैं कि इससे रिलेटेड कौन कौन से टॉपिक आप इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं। ये एक organisational behaviour का टॉपिक है, तो इसमें हम देखेंगे कि group cohesiveness क्या होता है, Cohesiveness क्या होता है, क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, बोला जाए तो क्या फीचर्स होते हैं, क्या सिग्निफिकेंस मतलब कि क्या इंपॉर्टेंस होते हैं इसके, कौन से फैक्टर्स है जो कि इसको अफेक्ट करते हैं और इसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस। इनको डिटेल में देखने से पहले डिस्क्रिप्शन में आप organisational behaviour और group behaviour से रिलेटेड डिफरेंट टॉपिक्स पे वीडियो देख सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए। और किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं। फर्स्ट हम देखेंगे what is cohesiveness. Cohesiveness बताता है कि जो लोग हैं वो कैसे ग्रुप के साथ इंटरेक्ट करते हैं, मतलब उनको लगता है कि हम ग्रुप से कितना जुड़े हुए हैं, कितना लिंक है, वो अपने आप को कितनी अपनी बातों को ग्रुप के साथ शेयर करते हैं, अपनी फीलिंग्स को, एक्शंस को, थॉट्स को, ताकि उनके बीच में यूनिटी रहे कि ग्रुप एक है। तो Cohesiveness बताता है कि किस तरीके से या कितना इंटरेक्ट आप ग्रुप के साथ करते हैं। अगर Cohesiveness ज़्यादा होगी तो आप ग्रुप के साथ ज़्यादा इंटरेक्ट करते हैं, ज़्यादा जुड़े हुए हैं, और कम रहेगी तो कम इंटरेक्ट करते हैं। Cohesiveness ज़्यादा है तो आप ग्रुप के लिए ज़्यादा वफादार होंगे, उसके लिए अच्छी तरीके से काम करेंगे। ये Cohesiveness को बताता है। नेक्स्ट हम देखते हैं group cohesiveness. Group cohesiveness बताता है कि जो भी ग्रुप के मेंबर है उनके बीच में कितना अच्छा बॉन्ड है, वो एक दूसरे के साथ कितने कमिटेड रहते हैं, ग्रुप को अपना पार्ट समझते हैं और ग्रुप के साथ अच्छी तरीके से मिलके काम करते हैं। Cohesiveness अच्छी है तो आपका टीम वर्क अच्छा होगा, प्रोडक्टिविटी अच्छी होगी, आप अच्छे तरीके से काम करेंगे, एम्प्लॉयज़ एक दूसरे को हेल्प करते हैं कंपनी और पर्सनल ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करने के लिए। नेक्स्ट हम देखते हैं कि क्या कैरेक्टरिस्टिक्स या बोला जाए तो क्या फीचर्स होते हैं group cohesiveness के। तो फर्स्ट आता है जो भी छोटे ग्रुप होते हैं, मतलब जिसमें कम लोग हैं, फाइव या टेन है, उनके बीच में Cohesiveness मतलब लोग ज़्यादा अच्छे से मिलजुल के काम को करते हैं, क्योंकि कम लोग हैं तो सबके पॉइंट ऑफ व्यू सिमिलर होंगे, सब एक दूसरे की चीज़ों को ईजिली समझ सकते हैं, एक दूसरे को समझ सकते हैं। सेकेंड आता है जो भी ग्रुप के मेंबर्स होते हैं उनके बीच में कॉमन इंटरेस्ट होता है और बैकग्राउंड होता है, मतलब group cohesiveness अच्छी है आपके ग्रुप में तो आप सारे लोग एक तरह की रुचि रखते हैं, एक तरह का इंटरेस्ट रखते हैं, एक तरह के बैकग्राउंड से होंगे, तभी आप एक दूसरे के साथ इजीली अच्छे तरीके से रह सकते हैं। नेक्स्ट आता है जिस भी ग्रुप में आप है वो एक आपके स्टेटस को बताता है ऑर्गेनाइजेशन के अंदर कि जिस तरह का आपका ग्रुप होगा उसी ग्रुप से आप बिलोंग करते हैं तो आपका भी स्टेटस आपको भी उसी तरीके से देखा जाएगा। आपका ग्रुप बहुत एक्टिव है, अच्छी तरीके से परफॉर्म करता है, ऑब्जेक्टिव को अचीव करता है, तो सभी को लगेगा ऑर्गेनाइजेशन में कि आप भी वैसे ही पर्सन हैं। नेक्स्ट आता है अगर group cohesiveness अच्छी है तो आप लोग एक दूसरे के साथ इजीली बातचीत कर सकते हैं, एक दूसरे तक पहुंच सकते हैं और मेंबर्स इजीली चीज़ों को मेंटेन करके रख सकते हैं।
नेक्स्ट आता है जो हर Cohesiveness टीम होती है वो जोग्राफिकली अलग होती है, मतलब सेम लोकेशन पर रहने वाले लोग सेम तरीके के होंगे, उसमें ज़्यादा Cohesiveness दिखेगी, बल्कि जो डिफरेंट लोकेशंस पे लोग रहते हैं उनकी आपको Cohesiveness कम मिलेगी। नेक्स्ट आता है जब भी आपके ग्रुप में अच्छी Cohesiveness है तो आप रेगुलरली रिकॉग्निशन पाते हैं, आपका कोऑपरेटिव बिहेवियर होता है एक दूसरे के साथ में। तो Cohesiveness टीम आपको हेल्प करती है कि आप रिकॉर्ड्स को ट्रैक कर सकते हैं, जो भी आपके पास्ट अचीवमेंट है उससे आपको इजीली पता चल जाएगा कि आपके ग्रुप में कितनी Cohesiveness है। अगर आपने आपके काम को पूरा किया है, गोल्स को अचीव किया है, जो भी आपको टारगेट्स दिए गए थे वो भी अचीव किए, तो ये बताता है कि आप अच्छी टीम है, आपके बीच में अच्छा Cohesiveness है। नेक्स्ट आता है Significance of group cohesiveness, या बोला जाए तो क्या इंपॉर्टेंस होते हैं group cohesiveness के। तो फर्स्ट आता है इनहेंस परफॉर्मेंस। अगर ग्रुप के बीच में अच्छा स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है, सब लोग अच्छे तरीके से परफॉर्म करेंगे, मैनेजमेंट को भी हेल्प होगी कि वो उनके ऑब्जेक्टिव को अच्छी तरीके से अचीव कर सकते हैं, क्योंकि जो भी उनके एम्प्लॉयज़ है वो अच्छी तरीके से परफॉर्म करें। नेक्स्ट आता है इंक्रीजिंग सेटिस्फैक्शन। जो group cohesiveness है सिर्फ ये आपके परफॉर्मेंस या प्रोडक्टिविटी को ही नहीं बढ़ाता है, बल्कि एम्प्लॉयज़ को सेटिस्फाइड भी करता है। उनको लगता है कि जो भी वो काम कर रहे हैं उसमें वो खुश है, अपना परफॉर्मेंस लेवल और बढ़ाते हैं, वो और मोटिवेट होके अपने एक्स्ट्रा एफर्ट्स लगाते हैं, जितना हो सकता है उससे ज़्यादा वो काम करने की कोशिश करते हैं। नेक्स्ट आता है assurance of task completion. Group cohesiveness बताते हैं कि लोग एक दूसरे के साथ अच्छे तरीके से, उनके बीच में अच्छा बॉन्ड है, कम्युनिकेशन अच्छा है, इंटरेक्शन अच्छा है, तो वो किसी भी काम को सक्सेसफुली तरीके से कंप्लीट करते हैं। जो भी उनको टारगेट दिया गया, लाइक सेल्स का टारगेट है कि आपको वन लाख की सेल्स करनी है, तो वो लोग मिलके वन लाख की सेल्स को आपको दिखाएंगे, तो वो इंश्योर करता है कि आपका जो भी काम है वो पूरा होगा। नेक्स्ट आता है इमोशनल कनेक्शन। जब भी आप टीम के साथ ही ये बताते हैं कि आप इमोशनली अटैच रहते हैं मेंबर्स के साथ में, उनके साथ आपका इमोशनल कनेक्शन होता है, मतलब आप आपकी पर्सनल लाइफ को भी शेयर करते हैं, कॉमन ऑब्जेक्टिव होते हैं, एक दूसरे के साथ इजीली कोलैबोरेशन कर सकते हैं, एक दूसरे को समझ सकते हैं और जो भी आपका कॉमन ऑब्जेक्टिव है आप उसको इजीली अचीव कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है कि कौन से फैक्टर्स हैं जो कि group cohesiveness को अफेक्ट करते हैं। फर्स्ट आता है टाइम इन्वेस्टमेंट। अगर आपका group cohesiveness अच्छा है तो लोग ज़्यादा टाइम ग्रुप के साथ रहेंगे, ग्रुप के बीच में अच्छा बॉन्ड होगा। ये हेल्प करता है कि आप ग्रुप के साथ फैमिलियर हो सकते हैं, लोग एक दूसरे को और ज़्यादा जान सकते हैं, ज़्यादा ट्रस्ट बिल्ड हो सकता है। कम टाइम देंगे तो आपके बीच में group cohesiveness कम रहेगी, लोगों के बीच में ट्रस्ट इश्यूज रहेंगे, बॉन्ड भी आपका इतना स्ट्रांग नहीं रहेगा। नेक्स्ट आता है ग्रुप साइज। अगर आपका ग्रुप छोटा है तो ज़्यादा Cohesiveness है, मतलब आपके बीच में स्ट्रांग बॉन्ड होगा, इफेक्टिव कन्वर्सेशंस होंगे, आप एक दूसरे की फीलिंग्स को, एक दूसरे की चीज़ों को ईजीली समझ सकते हैं। वहीं लार्ज ग्रुप होगा तो आपको बहुत सारी प्रॉब्लम फेस करनी है और group cohesiveness भी कम होगी। नेक्स्ट आता है शेयर्ड वैल्यू। जो भी लोग होते हैं वो अपनी वैल्यू को, गोल्स को, वो क्या सोचते हैं, क्या फील करते हैं, वो सब एक दूसरे के साथ शेयर करते हैं। अगर अच्छा बॉन्ड है आप सबका तो अच्छा रिलेशन होगा, आपको सारी चीज़ें पता होगी, आप एक दूसरे के फ्रेंड्स होंगे, और आप खुश रहेंगे। वहीं group cohesiveness अगर कम होगी तो आप ये पर्सनल चीज़ें या आपकी जो भी वैल्यूज़ गोल्स है उनको आप शेयर नहीं करते। नेक्स्ट आता है बिहेवियर अंडरस्टैंडिंग। अगर group cohesiveness अच्छी है तो आप एक दूसरे को अच्छे से जानते हैं किसी भी एम्प्लॉयज़ का कैसा बिहेवियर है, मतलब किसी के अंदर लीडरशिप क्वालिटी है, कौन कितना बोल्ड है, कौन कितना इंट्रोवर्ट है या एक्सट्रोवर्ट है, आप उनको इम्प्रूव कर सकते हैं कि उनके बिहेवियर को आप चेंज करें, उनको समझ सके कि वो क्या चाहते हैं। नेक्स्ट आता है मैनेजमेंट इन्फ्लुएंस। आपकी ग्रुप की Cohesiveness मैनेजमेंट को बहुत ज़्यादा अफेक्ट करती है और ये आपके टीम वर्क से पता चलता है। अगर आपका लीडर अच्छा है, बहुत एक्टिव है, बहुत हेल्पफुल बिहेवियर है उसका, पूरे ग्रुप को साथ में लेके चलता है, सबकी हेल्प करता है, तो ये इंपॉर्टेंट होता है कि वो लोग भी अच्छे तरीके से काम करेंगे। अगर ऐसा नहीं होता है तो वो क्या करते हैं, जो उनके फेवरेट है उनके साथ बायस्ड हो सकते हैं, मतलब उन्हीं का साथ दें, उन्हीं को प्रमोट करें, तो ये आपके पूरे परफॉर्मेंस को भी अफेक्ट करेगा। नेक्स्ट हम देखते हैं कि क्या एडवांटेजेस होते हैं group cohesiveness के। तो फर्स्ट आता है एनहेंसमेंट ऑफ कम्युनिकेशन स्किल। जो भी आपकी टीम है उसमें जो टीम लीडर होता है वो नोटिस करता है कि आपके बीच में एक दूसरे की बातचीत के लेवल को कैसे बढ़ाना है। वही एक दूसरे के बीच में इंटरेक्शन को इम्प्रूव करता है, पॉजिटिव चेंजेस लेके आता है, सबके अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस को डेवलप करता है कि सब लोग एक दूसरे के साथ अच्छी तरीके से बातचीत करें, एक दूसरे के साथ इन्फॉर्मेशन को शेयर करें, फीलिंग्स को शेयर करें। नेक्स्ट आता है इंप्रूव कोऑर्डिनेशन। जो group cohesiveness है ये बताता है कि जो भी मेंबर्स है वो अपने गोल्स और प्रेफरेंसेस को शेयर करते हैं, जिससे कि वो अपने रिजल्ट को, प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज कर सकते हैं। इसमें इन्वॉल्व होता है कि आप कोलैबोरेट करें, टीम के साथ मिलके किसी भी काम को करें और जो भी आपके गोल्स है, प्रेफरेंसेस है, आप उनको अचीव करें। नेक्स्ट आता है इंस्पिरेशन सोर्स। जो भी लोग हैं ग्रुप में उनको इंस्पायर या उनको मोटिवेट करने के अलग-अलग चीज़ें होती हैं, तो आपको उनको इनकरेज करना है कि जो भी उनके आइडियाज़ है, जो भी वो सोचते हैं, कुछ भी उनके माइंड में नया आ रहा है तो वो पूरी टीम के साथ शेयर करें ताकि टीम उस आइडिया पे काम कर सके, टीम में कुछ इम्प्रूवमेंट हो सके। नेक्स्ट आता है सेव टाइम एंड एफर्ट्स। जब भी आप ग्रुप में काम करें, ग्रुप अच्छी तरीके से किसी भी काम को कर रहा है तो किसी भी चीज़ को करने में कम टाइम लगता है, कम एफर्ट्स लगते हैं और आपको ज़्यादा अच्छे आउटकम्स मिलते हैं कम टाइम में। अगर आप अकेले किसी काम को करते हैं तो ज़्यादा टाइम लगता है, वहीं मिल के करेंगे, सब अपना अपना काम बांट लेंगे, कौन किस काम में अच्छा है, तो सब लोग ईजीली बहुत जल्दी किसी भी काम को ख़त्म कर सकते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं कि क्या डिसएडवांटेजेस होते हैं group cohesiveness के। तो फर्स्ट आता है रिड्यूस इनोवेशन। जब भी आप टीम में हैं तो ये आपकी लिमिटेड क्रिएटिविटी को बताते हैं, मतलब आप बहुत ज़्यादा नया नहीं सोचेंगे, कुछ इनोवेटिव नहीं सोचेंगे, इनोवेशन को लेके आप सीमित रहते हैं कि जो भी टीम ने डिसाइड कर लिया है वही ठीक है, आप आपका ज़्यादा दिमाग लगाने की कोशिश नहीं करते, तो इसमें लेक ऑफ इनोवेशन या लेक ऑफ क्रिएटिविटी रहती है। नेक्स्ट आता है अनरियलिस्टिक गोल। जब भी आप ग्रुप में हैं, आपके बीच में Cohesiveness अच्छी है, आपको अच्छे आउटकम मिलते हैं, उसकी वजह से क्या होता है कि आप बहुत हाई लेवल के गोल्स को सेट कर लेते हैं और जिनको कि आप अचीव नहीं कर सकते और उनको आप अचीव करने में फेल हो जाते हैं, तो आप अनरियलिस्टिक गोल्स को बना लेते हैं। तो ये कुछ इसके डिसएडवांटेज थे।
तो इस वीडियो में आपने पढ़ा कि Cohesiveness क्या होता है, group cohesiveness क्या होता है, इसके क्या कैरेक्टरिस्टिक्स या बोला जाए तो क्या फीचर्स होते हैं, क्या सिग्निफिकेंस या बोला जाए तो क्या इंपॉर्टेंस होते हैं, कौन से फैक्टर्स इसको अफेक्ट करते हैं, इसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए और किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं। Thank you.